हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रशांत कुमार स्वागत करता हूं आज के The Hindu vocabulary सेशन में। सेशन शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Heavens Classes को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि आप लोगों को आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला वर्ड है दोस्तों इनग्रैंड। यह एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग हो गया of a habit and attitude E T C that has existed for a long time and is therefore difficult to change, जिसका हिंदी होता है अंतर्निहित। इसका Synonyms हो गया इंट्रेंच्ड, स्टेब्लिश्ड और फर्म। इसका Antonyms हो गया अनफिक्स्ड और टेम्पोरेरी। नेक्स्ट वर्ड है डिसमेंटल, यह वर्ब है, इसका मीनिंग हो गया to take apart a machine और structure so that it is in separate pieces, जिसका हिंदी होता है विघटित करना। इसका Synonyms हो गया डिसेंबल, Antonyms हो गया इसका असेंबल, कंस्ट्रक्ट और बिल्ड। थर्ड वर्ड है दोस्तों ग्लूमी, यह एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग हो गया काउजिंग और फीलिंग डिप्रेशन और डेस्पोंडेंसी, जिसका हिंदी होता है विषादपूर्ण या मनहूस। इसका Synonyms हो गया डेस्पोंडेंट, डिसअपॉइंटेड, डिप्रेस्ड और डाउनकास्ट। इसका Antonyms हो गया इनकरेजिंग, प्रोमिसिंग और होपफुल। फोर्थ वर्ड है स्टॉल, यह वर्ब है, इसका मीनिंग हो गया स्टॉप और cause to stop making progress, जिसका हिंदी होता है प्रगति को रोकना। इसका Synonyms हो गया ऑब्स्ट्रक्ट, इम्पेड, हिंडर और हैम्पर। इसका Antonyms हो गया प्रमोट और इनकरेज। नेक्स्ट वर्ड है लोथ, यह एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग हो गया रिलक्टेंट, अनविलिंग, जिसका हिंदी होता है अनिच्छुक। इसका Synonyms हो गया डिसइंक्लाइंड, अनविलिंग और इल डिस्पोज्ड। इसका Antonyms हो गया ईगर और विलिंग। नेक्स्ट वर्ड है स्टोक, यह वर्ब है, इसका मीनिंग हो गया इनकरेज और इंसाइट ए स्ट्रॉन्ग इमोशन और टेंडेंसी, इसका हिंदी होता है और बढ़ाना। इसका Synonyms हो गया इंस्पायर, बूस्ट और इम्बोल्डन। इसका Antonyms हो गया डिस्करेज और डिसुएड। सेवंथ वर्ड है ब्रिटल, यह एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग हो गया hard but liable to break easily, जिसका हिंदी होता है टूटने योग्य। इसका Synonyms हो गया ब्रेकेबल, फ्रेगाइल और डेलिकेट। इसका Antonyms हो गया फ्लेक्सिबल और ड्यूरेबल। आठवां वर्ड है दोस्तों स्टीयर, यह वर्ब है, इसका मीनिंग हो गया guide the movement of और कोर्स ऑफ, जिसका हिंदी होता है मार्ग दिखाना। इसका Synonyms हो गया गाइड, कंडक्ट, लीड और डायरेक्ट। इसका Antonyms हो गया फॉलो और अबेंडन।
नेक्स्ट वर्ड है इंट्रेंच्ड। यह एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग हो गया ऑफ एन एटीट्यूड, हैबिट और belief firmly established and difficult और अनलाइकली टू चेंज, जिसका हिंदी होता है स्थापित हुआ। इसका Synonyms हो गया इस्टेब्लिश्ड और फिक्स्ड। इसका Antonyms हो गया इनडिफिनिट और इरेजोल्यूट। नेक्स्ट वर्ड दोस्तों अनलीश। यह वर्ब है, इसका मीनिंग हो गया to suddenly let a strong force, emotion etc be felt और हैव एन इफेक्ट, इसका हिंदी होता है उन्मुक्त करना। इसका Synonyms हो गया रिलीज, वेंट, एक्सप्रेस और एयर। इसका Antonyms हो गया कंट्रोल, हैंडल, मैनेज और रेस्ट्रेन। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों मेलाइस। यह नाउन है, इसका मीनिंग हो गया a general feeling of discomfort, illness और unease whose exact cause is difficult to identify, जिसका हिंदी होता है बेचैनी। इसका Synonyms हो गया रेस्टलेसनेस, डिस्कम्फर्ट, अनईजीनेस और एंग्यूस। इसका Antonyms हो गया कंफर्ट, इजी, ईज और कामनेस। आज का अंतिम वर्ड है अंडरपिनिंग। यह नाउन है, इसका मीनिंग हो गया समथिंग that supports और forms the basis of an argument, a claim etc, जिसका हिंदी होता है नया आधार लगाना। इसका Synonyms हो गया फाउंडेशन, कोर, बेसिस और मैरो। तो यह था दोस्तों आज का The Hindu vocabulary सेशन, जो आपके किसी भी competitive exams के लिए उपयोगी साबित हो सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो हमारे चैनल Heavens Classes को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में। जय हिंद।